नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों, aditya l1 mission ISRO ने इसे सक्सेसफुली लॉन्च कर दिया है और पृथ्वी के ऑर्बिट में पहुंचा दिया है। तो इस वीडियो में हम लोग l1 mission के बारे में जानेंगे, साथ ही साथ हम लोग जानेंगे l1 point क्या है, l1 point पर ही क्यों इसको छोड़ा गया है और इस मिशन के तहत इसरो को क्या-क्या अचीवमेंट मिलेंगी, मतलब किस कारण से इसरो ने इसे लॉन्च किया है। साथ ही साथ और भी कितने देशों ने आज तक सोलर मिशन किए हुए हैं, यानी सूर्य के बारे में पता लगाने के लिए, अध्ययन करने के लिए मिशन किए हुए हैं। ये सारी बातें हम लोग जानेंगे आज की इस वीडियो में, तो बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। जितने भी आप एग्जाम की अगर प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर वैसे ही जनरल नॉलेज रखना चाहते हो तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। शुरू करते हैं, एक एक करके चीजों को समझते हैं बहुत ही आसान भाषा में। आप थोड़ा सा, अ, समय दीजिएगा, बहुत लंबी वीडियो नहीं रहेगी, लेकिन बहुत ही आसान भाषा में आपको सब कुछ समझ में आएगा। तो सबसे पहले तो ये aditya l1 mission जो है इसके बारे में जानते हैं कुछ बेसिक चीजें जो अभी लॉन्चिंग के दौरान हुई। जैसे, जैसे इसका नाम आदित्य रखा गया है, आदित्य l1। इसके पीछे का कारण यह है कि आदित्य जो है ये सूर्य की पर्यायवाची है, आप सबको पता है। और l1 जो है ये l1 एक पॉइंट है जहां पर इसे रखा गया है। अभी आगे वीडियो में हम लोग समझेंगे ये l1 point क्या होता है। इसे अभी श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से, जो कि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जहां पर है, जहां से chandrayaan 3 अभी लॉन्च किया गया, वहीं से इसे लॉन्च किया गया है। और इसका रॉकेट का नाम जो है वो है P S L V C fifty seven, इसका एक्सेल वर्जन है और उसी के द्वारा ये लॉन्च किया गया। पी एस एल वी मतलब polar satellite launch vehicle, okay. तो इसके सी फिफ्टी सेवन रॉकेट से लॉन्च किया गया है। कब लॉन्च किया गया? 2 सितंबर को, यानी कि आज ग्यारह बज के पचास ए एम पर। दोस्तों aditya l1 के लिए जो हम लोगों ने रॉकेट छोड़ा है वो 110 दिनों में जाकर के उस पॉइंट पर पहुंचेगा जहां पर हम लोग इसको स्थापित करना चाहते हैं, जिस ऑर्बिट में कहें स्थापित करना चाहते हैं। पृथ्वी से उसकी दूरी 15 लाख किलोमीटर दूरी है और इसे कहते हैं लॉन्ग रेंज पॉइंट या कहें l1 point, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म पे। कुछ इस प्रकार से पृथ्वी के ये कई चक्कर लगाएगा और उसके बाद ये, क्योंकि थोड़े थोड़े समय पर इसे थ्रस्ट दिया जाएगा और उसके बाद थ्रस्ट के द्वारा ऑर्बिट को चेंज किया जाएगा, ऑर्बिट को चेंज किया जाएगा और उसके बाद फिर ये यहां से निकल करके जाएगा और इस l1 point की तरफ पहुंचेगा, l1 की दिशा में पहुंचेगा। अब आप सबसे पहले जानो l1 है क्या, क्यों बार-बार इसके बारे में चर्चा की जा रही है। तो देखिए, पृथ्वी और सूर्य के बीच में ना 5 ऐसे पॉइंट्स हैं जहां पर पृथ्वी और सूर्य का जो, जो ग्रेविटी होता है, जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है, वो बिल्कुल बैलेंस हो जाता है। तो ऐसे 5 पॉइंट ऐसे हैं रखे गए हैं, डिसाइड किए गए हैं, L1, L2, L3, L4, L5, जहां पर अगर किसी ऑर्बिट, किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर छोड़ा जाए तो वो ऑब्जेक्ट जो है सेंट्रीफ्यूगल, जिसे कहते हैं अपकेंद्रीय बल, उसके कारण एक ऑर्बिट में फिक्स हो जाता है और एक अपना ऑर्बिट बना लेता है और उसी के चक्कर लगाना शुरू कर देता है।
ये पांच ऐसे बैलेंस्ड पॉइंट है जहां पर गुरुत्वाकर्षण का इफेक्ट नहीं पड़ता है। अब इन पॉइंट को आप यहां पर देख सकते हो इमेज में, जैसे यहां पर L1 है, इसके बाद ये L2 है, यहां पर देखो ये पृथ्वी है, ये चंद्रमा है और ये सूर्य है। तो इसमें आपको यहां पर L1 point मिल जाएगा जहां पर इसे छोड़ा जा रहा है। ऐसे यहां पर L4 है, L2 है, L3 है और L5 यहां पर आपको दिख जाएगा। तो ये ऐसे पांच पॉइंट्स हैं जहां पर पृथ्वी और सूर्य के बीच में जो ग्रेविटी है ना वो बिल्कुल बैलेंस हो जाती है। और यहाँ पर अगर कोई ऑब्जेक्ट छोड़ दिया जाए, जैसे ये अपनी सैटेलाइट छोड़ दी गई अगर, तो वहां पर ये फिक्स हो जाएगा और एक अपना ऑर्बिट बना लेगा और उसका चक्कर लगाता रहेगा। अब L1 पॉइंट ही क्यों चुना गया, L2, L4, L3, L5 इनमें से क्यों नहीं चुना गया? तो देखिए इसमें एक और बात है, L1 पॉइंट में खास बात यह है कि L1 पॉइंट पर अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा जाता है ना, तो L1 पर सूर्य ग्रहण का इफेक्ट नहीं पड़ता है। यहाँ पर ग्रहण का इफेक्ट नहीं पड़ता है, इस वजह से ग्रहण के टाइम पर बहुत सारी जो घटनाएं होती हैं वो उसका इफेक्ट इस पर नहीं पड़ेगा और ये प्रॉपर तरीके से अपना काम कर सकेगा, अपना स्टडी कर सकेगा। अब किस लिए भेजा गया है, क्या इसका काम होगा, इसको अभी हम लोग आगे जानेंगे। एक चीज और मैं बता दूं आपको, L2 यहाँ पर आपको दिख रहा है, L2 पॉइंट ना, L2 में ही आपने आपने सुना होगा जेम्स वेब टेलीस्कोप, वो L2 पॉइंट पर ही छोड़ा गया है और वो अभी तक का सबसे सबसे बड़ा और सबसे विशालकाय टेलीस्कोप है जो NASA ने उसे छोड़ा था। ठीक है, अब जो ये L1, L2, L3, L4 है, इसमें L का क्या मतलब है? L दोस्तों एक गणितज्ञ थे, इटालियन फ्रेंच गणितज्ञ थे जोसेफ लुई लैंग्रेज, उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है। ठीक है ना, तो लैंग्रेज इनका यहाँ पर नाम मिल जाएगा आपको लैंग्रेज, तो लैंग्रेज से ये लिया गया है, इसीलिए इसे हम लोग क्या कहते हैं, लैंग्रेज पॉइंट या शॉर्ट फॉर्म में L1 पॉइंट कहते हैं। L2, L3 मतलब जो भी पॉइंट है ये सभी को कहते हैं। तो पांच ऐसे प्लेसेस हैं, इतना आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पर अगर आपको याद हो तो जो लोग पेड बैच के होंगे स्टूडेंट, उनको मैंने सूर्य के बारे में एक चैप्टर पूरा पढ़ाया था और सूर्य के बारे में बेसिक चीजें बहुत सारी बताई थी। तो यहाँ पर भी थोड़ा चीजें जान लेते हैं थोड़ा बहुत, ठीक है। जैसे सूर्य जो है ना, सूर्य एक्चुअली में अगर आप देखोगे तो इसका जो कोर है, यानी कि आंतरिक जो चीजें हैं, आंतरिक जो स्तर है, वहां पर अगर टेम्परेचर देखा जाए तो वो 150 मिलियन डिग्री सेल्सियस है टेम्परेचर इसका आंतरिक परत का। और जो बाहरी परत है ना, जिसे कोरोना कहा जाता है, बाहरी परत को सूर्य के कोरोना कहा जाता है, इसका भी टेम्परेचर 6000 डिग्री सेल्सियस है। अब आपने अमूमन तो जनरली सुना होगा कि तीन अवस्थाएं होती हैं पदार्थ की, ठोस, द्रव, गैस, लेकिन दो और पदार्थ की अवस्थाएं बाद में खोजी गईं। जैसे एक को नाम दिया गया प्लाज्मा और एक को नाम दिया गया बोस आइंस्टीन संघट्य। बेसिकली ये जगदीश चंद्र बसु और आइंस्टीन, अल्बर्ट आइंस्टीन जी के नाम पर रखा गया है। तो बोस आइंस्टीन संघट्य जो है ये बहुत ही ज्यादा लो टेम्परेचर को कहते हैं, बहुत ज्यादा लो टेम्परेचर हो तो, और प्लाज्मा जो है ना ये बहुत हाई टेम्परेचर की अवस्था को कहते हैं। तो एक्चुअली में जो सूर्य की जो जो सूर्य की जहां पर लपटें निकलती हैं ना, वो बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर की होती हैं, इसीलिए इसे कहा जाता है ये प्लाज्मा से बना हुआ है। तो सूर्य जो है ये प्लाज्मा से बना हुआ है, यहाँ से प्लाज्मा की लपटें निकलती हैं, प्लाज्मा की ये जो लपटें निकलती हैं बहुत ज्यादा घातक होती हैं। और आपने ये भी जरूर सुना होगा कि ओजोन की जो लेयर है पृथ्वी के वायुमंडल में, जो 22 किलोमीटर की ऊंचाई पर बहुत ज्यादा मोटी हो जाती है, थिक हो जाती है, वो लेयर काफी ज्यादा हेल्प करती है हमको अल्ट्रावायलेट रेज से बचाने में, ठीक है। नहीं तो सूर्य से निकलने वाली जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं वो आएंगी, अगर स्किन पे पड़ेंगी तो स्किन पे फफोले पड़ जाते हैं। तो सूर्य से जब ये निकलती हैं, मतलब इतना घातक ये किरणें निकल रही हैं, इन सबको स्टडी किया जाएगा। सूर्य से अगर पृथ्वी के आकार की बात करें तो पृथ्वी जितना बड़ा है ना, उसका अगर 109 गुना कर दो, 109.2 गुना बड़ा सूर्य है। इसके अलावा तापमान तो मैंने आपको बता ही दिया। साथ ही साथ केपलर ने यह बताया था कि सूर्य एक स्वयं का प्रकाशमान तारा है, सूर्य सौरमंडल के फोकस पर स्थित है। ये चीजें मैंने आपको कोर्स में बताई हुई थी, वही पेज मैंने यहाँ पर ले लिया हुआ है, ठीक है ना। तो दो ही पेज लिए हुए हैं, हालांकि पूरा चैप्टर तो आपको नहीं दिखाएंगे ये, जिससे आपको एक बेसिक इंफॉर्मेशन मिल जाए, ठीक है। तो अब यहाँ पर आते हैं हम लोग कि किस लिए ये लॉन्च किया गया है, यानी कि इसका उद्देश्य क्या है। तो देखिए, आदित्य जो स्पेसक्राफ्ट है, aditya l1 जो मिशन है, इसके तहत इसरो क्या क्या चीजें पता लगाएगा। ये सूरज के किनारों पर होने वाली जो हीटिंग का होती है इसका पता लगाएगा। साथ ही साथ सूरज के किनारों पर उठने वाले जो तूफान है ना, मैंने आपको बताया ना प्लाज्मा की लपटें निकलती हैं, ऐसे तूफान भी निकलते हैं लपटों की, ठीक है। तो इसकी गति और इसके तापमान का पैटर्न समझेगा, क्योंकि अगर वो लपटें आई और बहुत बड़ी रही तो वो लपटें पृथ्वी तक भी पहुंच सकते हैं या फिर और भी ग्रहों तक पहुंच सकती हैं। मतलब सूर्य को और अच्छे से समझा जा सकेगा कि कैसा है, क्योंकि भाई सूर्य के प्रकाश की वजह से ही पृथ्वी है, पृथ्वी जिंदा है, ठीक है। पृथ्वी पर जो भी चीजें हैं, वातावरण है, वो सब सूर्य की वजह से है। अगर प्रकाश ना होता, आप एक मिनट के लिए एज्यूम करके देखो, अगर लाइट ना मिलती तो सबसे पहले तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं हो पाती, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं हो पाती, अंधेरा हो जाता तो पेड़ पौधे सब सूख जाते, पेड़ पौधे सूख जाते, ऑक्सीजन खत्म हो जाता, ऑक्सीजन खत्म हो जाता तो जीव जंतु भी सब मरने लगते, ठीक है। सिर्फ एक पहलू में बता रहा हूं, एक दिशा से अगर देखा जाए तब, और अगर आप मनुष्यों की दिशा से देखें, अंधेरा हो गया सब, तब भी यहाँ पर भी बहुत सारी चीजें नहीं होंगी। तो सूर्य ही एकमात्र ऐसा चीज है जिस वजह से पृथ्वी जिंदा है। तो इस वजह से सूर्य को स्टडी करना बहुत जरूरी है, अत्यंत आवश्यक है। क्या पता आगे आने वाले समय में कुछ ऐसी घटनाएं हो सकती हैं, मोस्ट प्रोबेबली हो जाए, इसका क्या पैटर्न है इसको देखा जाएगा, जिससे पृथ्वी पर इफेक्ट ना पड़े। आपको ये भी जानकर हैरानी होगी, सूर्य दो प्रकार की जो है प्रकाश छोड़ता है। एक प्रकाश जो होता है जिससे हम लोग को लाइट मिलती है, एक जो उसका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रूप में आती है, वो कभी-कभी इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों को तबाह भी करने के लिए सक्षम होती है। तो जितने भी आजकल सब लोग इलेक्ट्रॉनिक चीजों पर डिपेंडेंट हो रहे हैं, आने वाले टाइम पर हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली ऐसा कुछ हो जाए, ऐसी कुछ चुंबकीय तरंगें या कुछ हो सकती हैं आ जाए जिससे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण सब एक साथ डिस्ट्रॉय हो जाएं। तो ऐसा कुछ ना हो, ये सब पैटर्न पता करने के लिए यहाँ पर मिशन किया गया है और बहुत सारे देशों ने ये मिशन इससे पहले भी किया हुआ है, saur mission किया हुआ है। तो सूरज के वायुमंडल में इसकी जानकारी रिकॉर्ड किया जाएगा। पृथ्वी पर आने वाली सूरज की किरणों को मौसम पर पड़ने वाले जो असर हैं इनका पता लगाया जाएगा। तो ये सब करने के लिए हम लोगों ने सात प्रकार के पेलोड भेजे हैं। पेलोड मैं आपको चंद्रयान वाली वीडियो में भी बता चुका हूं। पेलोड क्या होते हैं, देखो पेलोड का अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग मतलब होता है। अगर वही मिसाइल में किसी कोई पेलोड फिट कर रहे हो तो उसका मतलब हुआ कि बारूद, गोला या ये सब वगैरह, ठीक है, वहां पर समझ लो कि विध्वंसक सामग्री हो गई। यहाँ पर पेलोड का मतलब हुआ कि उपकरण, यंत्र, ठीक है, जो जिस काम के लिए जो एक पार्टिकुलर डिवाइस है जो काम करेगी, जिसका जिसकी जिस टास्क के लिए इसको भेजा गया है। तो यहाँ पर सात प्रकार के पेलोड लगा के भेजे गए हैं। साथ ही पेलोड हम लोगों ने चंद्रयान पर भी भेजा हुआ है, ठीक है ना, chandrayaan 3 मिशन में। तो यहाँ पर सात पेलोड में देखिए कौन कौन क्या क्या काम करेगा, इसको देख लेते हैं। एक तो देखिए यहाँ पर होगा high energy L one orbiting x-ray spectrometer, जिसे शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं हेल टेन एस। इसके अलावा इसके अलावा एक भेजा गया है पापा, पापा यानी plasma analyser package for Aditya. फिर मैग्नेटोमीटर भेजा गया है एक। इसके अलावा विजुअल एमिशन लाइन कोरोनो, कोरोनाग्राफ या वीईएलसी भेजा गया है। इसके बाद Aditya solar wind particle experiment भेजा गया है, जिसे एस्पेक्स कहा जा रहा है। और एक है सूट या S U I T solar ultraviolet imaging telescope, और एक है सोलेक्स। सोलेक्स जो है ये solar low energy x-ray spectrometer है। तो इन सब के थ्रू इसरो जो है वो सूर्य को और अच्छे से अध्ययन कर पाएगा, स्टडी कर पाएगा, जिसके बाद जो है हमें और अच्छे से समझ मिलेगी सूर्य के बारे में। अच्छा, इससे पहले भारत पृथ्वी की कक्षा को छोड़ करके कब गया हुआ है? यानी कि पृथ्वी के पृथ्वी के ऑर्बिट में बहुत सारे सैटेलाइट हम लोगों के हैं, बहुत सारे देशों के भी है, लेकिन पृथ्वी के बाहर में और कब कब हम लोग गए हुए हैं पृथ्वी की कक्षा को छोड़ करके। तो हम लोगों ने जब चंद्रयान किया, चंद्रयान वन मिशन 2008 में, तब हम लोग पृथ्वी की कक्षा को छोड़ करके चंद्रमा की कक्षा तक पहुंचे। मार्स ऑर्बिटर मिशन किया था 2013 में, तो मार्स पर हम लोग पहुंचे थे, मार्स के ऑर्बिट में पहुंचे थे, ठीक है ना, मिशन मंगलयान लॉन्च किया गया था। चंद्रयान टू के थ्रू 2019 में भी हम लोग सक्सेसफुली पहुंचे वहां तक, हालांकि प्रॉपर तरीके से सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाई थी, लेकिन वहां ऑर्बिट में तो हम लोग पहुंच ही गए। इसके अलावा chandrayaan 3 अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया, 14 जुलाई को लॉन्च किया गया था और अभी ये पहुंचा है, ठीक है, 23 अगस्त को, और अभी ये aditya l1 mission. तो ये पांच बार ऐसे मौके आए जब इसरो ने पृथ्वी की कक्षा को छोड़ करके किसी दूसरी कक्षा तक पहुंचने का कर्तव्य दिखाया, एक साहस दिखाया है। अब इससे पहले और कौन-कौन से देश हैं या कौन-कौन सा मिशन रहा है जो सूर्य की स्टडी करने के लिए निकला था, इसको देख लेते हैं। तो देखिए, जर्मनी और अमेरिका ने मिलकर के 1974 और 1976 के बीच में हीलियोस नाम का मिशन किया था। इन दो मिशन की वजह से जो 1974 और 1976 में किया गया था, तो 76 वाले में स्पेस प्रोब लॉन्च किया गया था, डीप स्पेस प्रोब लॉन्च किया गया था। दोनों सोलर विंड, सोलर की मैग्नेटिक फील्ड और इससे जुड़ी जानकारियां इकट्ठा करने के लिए भेजे गए थे। इसके बाद अमेरिका ने I S E E three उन्नीस सौ अठहत्तर में लॉन्च किया और ये NASA का इंटरनेशनल सन अर्थ एक्सप्लोरर 3 था और इसके जरिए भी ये स्टडी कर रहा था। ये पहला स्पेसक्राफ्ट था जिसने पृथ्वी की तरफ आने वाली सौर आंधी को ऑब्जर्व किया। जैसे मैंने आपको बताया ना, सोलर लेप्टें भी आती हैं बहुत तेजी से प्लाज्मा की, उसको इसने पहली बार ऑब्जर्व किया और वही स्टडी करने इस बार आदित्य l1 भी गया है, उसका भी एक काम होगा यही। विंड, विंड नाम से उन्नीस सौ चौरानवे में अमेरिका ने लॉन्च किया। ये सबसे प्रभावी है और सबसे लंबे समय तक काम कर रही है। उन्नीस सौ चौरानवे में लॉन्च करने के बाद से ये सूरज की स्टडी अभी तक कर रही है। इसके बाद अमेरिका और यूरोप ने मिलकर के सोहो लॉन्च किया। सोहो उन्नीस सौ पंचानवे में लॉन्च किया गया था। सोहो का मतलब सोलर एंड हीलियोस्फेरिक ऑब्जर्वेटरी।
ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी और NASA के द्वारा मिलकर के मिशन किया गया था। इसका काम क्या था? ये सोलर स्पाइकल्स की स्टडी कर रहा है 11 साल से और 4000 कॉस्मिक की खोज इसने की है। इसके बाद स्टीरियो ए एंड बी ये 2006 में NASA ने लॉन्च किया था 2006 में, और ये दो स्पेसक्राफ्ट दो अलग-अलग ऑर्बिट में लॉन्च किए गए। दोनों ने सूरज की सतह की पहली थ्री डी इमेज बनाई। तो आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कि सोलर की पहली थ्री डी इमेज किसने बनाई? अमेरिका की स्टीरियो ए एंड बी, ये दो मिशन के जरिए, ठीक है। तो 2012 में ऐसी सोलर आंधी को रिकॉर्ड किया जो 150 साल में सबसे भीषण थी। ये सोलर आंधी आई थी 2012 में, ठीक है। जब ये आप, आपने सुना होगा ना, सो 2012 में एक न्यूज़ फैली थी व्हाट्सएप वगैरह पे कि पृथ्वी जो है तबाह होने वाला है, पृथ्वी धरती खत्म हो जाएगी, दुनिया खत्म हो जाएगी। दिसंबर 2012 चल रहा था शायद, ठीक है ना, हम लोग भी पढ़ ही रहे थे उस टाइम पर। तो ये एक न्यूज़ खूब फैली थी। चलिए, तो यहाँ पार्कर सोलर प्रोब जो है 2018 में लॉन्च किया गया था। इसको तो करंट अफेयर में आपको बताया गया है कई बार। इसका उद्देश्य है सूर्य को छूना। ये सूर्य की सतह की तरफ तेजी से बढ़ रहा है और ये सबसे करीब सूर्य की तरफ जाने वाला ये मिशन है, समझ लो, ठीक है। तो 7 बार सूर्य के इतने पास से गुजरेगा जितना कोई और स्पेसक्राफ्ट आज तक नहीं गुजरा है। 7 साल के दौरान ये सूर्य के 24 चक्कर लगाएगा। तो ये पार्कर प्रोब जो है, सोलर पार्कर प्रोब, ये भी NASA के द्वारा लॉन्च किया गया। इसके बाद चीन ने अभी पिछले साल 2022 में एक ASOS लॉन्च किया, दुनिया भर को कोरोना में फंसा करके खुद ये कोरोना की तरफ निकल पड़ा, ठीक है। वो कोरोना दूसरा है, यहाँ पर ये कोरोना दूसरा है, ठीक है। Advance space based observatory solar ASOS जो है, इसको solar magnetic field, solar flares और कोरोनल मास इंजेक्शन, इसकी स्टडी के लिए लॉन्च किया गया था। इसने पृथ्वी से 720 किलोमीटर दूर एक ऑर्बिट में रखा गया है इसको, ठीक है ना। चलिए, तो ये कुछ मिशन थे, सोलर मिशन थे जो अन्य देशों ने किए। और aditya l1 के बारे में भी आपने सारा कुछ जान लिया है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि aditya l1 mission किस लिए भेजा गया है, क्या इसका काम होगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर कीजिए। MJT App है, इसे इंस्टॉल कीजिए। इस ऐप पर आपको बहुत सारे ई बुक, बहुत सारे वीडियो कोर्सेज मिलेंगे अफोर्डेबल प्राइसेस पर। इसके अलावा बहुत सारे फ्री स्टडी मटेरियल है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, एक बार इस ऐप में जाकर के देखो, current affairs से लेकर बाकी सारी चीजें आपको बहुत सारी चीज इसमें फ्री भी दी गई हैं। बहुत सारे पेड मटेरियल और प्रीमियम मटेरियल भी है, उनका भी आप एक्सेस कर सकते हो। तो this is the end of the video. Thank you so much. मिलते हैं अगले किसी टॉपिक पर, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।